पच्चिस फरवरी दो हजार अठारा को हम डाक डे के नाम से बोले तो बेहतर है क्योंकि इस दिन हमने बॉलिवुट की उस हस्ती को खो दिया जिसने ना जाने कितने लोगों को अपना दिवाना बनाया हुआ था कुछ दिन पहले ही अपने पती के साथ धुमके लगाने वाली शिरी देवी अचानक ही इस दुनिया को अलविदा कह गई बॉलिवुट की पहली फीमिल सुपरस्टार कहलाने वाली आक्ट्रिस शिरी देवी ने अपनी आक्टिंग खुबसूरती डांसिंग से सबी को अपना फैन बना दिया था लेकिन आपको ये जान कर हेरानी होगी कि उनके सुपरस्टार बनने के पीछे उनकी कड़ी महनत थी उन्हें अपने काम के प्रती कितनी लगन थी इस बात का अंदाजा उनकी फिल्म चाल बास के किस्से से लगाया जा सकता है बताय जाता है कि ना जाने कहां से आई है ये लड़की गाने की शूटिंग होनी थी और शिरी देवी को 103 डिगरी का बुखार था सब को लगा कि शिरी देवी को अराम की जरूरत है तो आज अराम किया जाए लेकिन जब शिरी देवी को इस बारे में पता चला तो उन्होंने शूटिंग करने के लिए कहा उन्होंने किसी की नहीं सुनी और उन्होंने 103 डिगरी के बुखार में शूटिंग की और ये उनकी महनेती थी कि ये फिल्म सूपर हिट साबित हुई बॉक्स ओफिस पर इस फिल्म ने धमाल मचा दिया था तो वही शिरी देवी के करियर को एक नहीं उडान मिली आपको हमारी स्टोरी कैसी लगी हमें कमेंट करके बताना मत भूलेगा